4, 3, 2, 1 सभापती महोदय प्रति दिन छोटी मोटी जड़पें होती रहती हैं हमारी फोजें बड़े उत्सा से उनके मुकाबले में खड़ी हैं उनके होसले बहुत उंचे हैं लेकिन हमारी सरकार का भी यह कर्तव्य है कि उनके होसले को कभी गिरने न दे उन्हें हर तरह की सुविधा प्रदान की जाए जिससे उनका आत्म विश्वास बढ़े मैं मंतरी महोदय से अनुरोध करूँगा कि सरकार अपनी नीतियों के प्रचार का काम ठीक प्रकार से अपनी फोजों से करे उनको अच्छे अच्छे हथियार दे अनुसुचित जातियों और आदिवासी जातियों के आयुक्त ने जो अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत किया है उस प्रतिवेदन को देखने से यह प्रतीत होता है कि इसको तयार करने में उन्होंने बहुत परिश्रम से कार्य किया है इसके लिए मैं उनको और उनके सहयोगियों को धन्यवाद देता हूँ परंतु साथ ही साथ इस प्रतिवेदन के संबंध में कुछ आवश्यक निवेदन भी करना चाहता हूँ पहली बात तो यह है कि इस प्रतिवेदन को देखने से ऐसा प्रतीत होता है कि इनकारियों के लिए जिस धन का उपियोग होता है वह तीन साधनों से उपलग्ध होता है केंद सरकार द्वारा, राजसरकारों द्वारा और कुछ गैर सरकारी संस्थाओं द्वारा प्रतिविदन की अनुसार जितना धन इनकारियों पर व्या करने के लिए दिया जाता है उतना धन पूरी तरह से व्या नहीं हो पाता। पहना पड़े कि इस कारे के लिए जितने धन की आवशक्ता थी उतना धन नहीं मिल पाया और विवश होकर हमको उस कारे को बीच में ही रोकना पड़ा। की है कि बहुत सी राजी सरकारों ने अनेक पत्र भेजने के बाद भी अभी तक अपनी रिपोर्ट नहीं भेजी है। मैं चाहता हूँ कि सरकार इस तरफ निश्ठापूर्वक ध्यान दे राजी सरकारों पर दबाओ डाला जाए कि वे इस दैत्व के प्रती सचेत हूँ और आयुक्त को इनके कारे में पूरा-पूरा सहयोग प्रदान करें। झाल